नमस्कार दोस्तों, हमेशा की तरह इस वीडियो में हम देखेंगे Nifty और bank nifty की analysis की कल के ट्रेडिंग सेशन 31 जनवरी के लाइव मार्केट में हम लोग किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स हमारे लिए रहने वाले हैं। साथ में कुछ intraday stocks भी देखेंगे जिनमें हम लोग ट्रेड करके और कल के लाइव मार्केट में प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाला लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सबसे पहले देख सको। साथ ही हमारा telegram channel आपने ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, डायरेक्टली जाके ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव मार्केट में जो भी ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी रहती है वो हम आपके साथ में telegram channel पे शेयर करते रहते हैं। आज के दिन भी हमने दो चार ट्रेडिंग सेटअप आपके साथ में शेयर किए थे, जाके और आप लोग हमारा telegram channel चेकआउट कर सकते हैं। चलिए देखते हैं सबसे पहले Nifty 50 इंडेक्स को एंड उसके बाद में हम लोग देखेंगे bank nifty इंडेक्स एंड कुछ intraday stocks को। दोस्तों Nifty 50 इंडेक्स की क्लोजिंग आप यहाँ पे देख सकते हैं, फाइनल क्लोजिंग दो जो आई है वो है सत्रह छः सौ अड़तालीस के आसपास में आई है। प्रीवियस क्लोजिंग से आपको 44 पॉइंट के आसपास में आपको यहाँ पे पॉजिटिव देखने को मिल रही है। और कहीं ना कहीं दोस्तों आपको एक इंट्राडे के लिए एक अच्छा खासा पैटर्न भी देखने को मिल रहा है जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। कंटिन्यू डाउनफॉल करने के बाद में ऊपर की साइड में यहाँ पे एक स्विंग हाई बनाने के बाद में नीचे की साइड में एक लो बनाया, उसके बाद में फिर से एक स्विंग हाई बनाया, उसके बाद में फिर से एक लो बनाया और यहाँ पे मार्केट ने क्लोजिंग दी है। तो कहीं ना कहीं आपको एक डबल बॉटम टाइप का इंट्राडे के लिए एक बेस्ट पैटर्न भी आपको देखने को मिल रहा है जिसे आप बाइंग साइड के लिए यूज कर सकते हैं। यदि कल के दिन ये नेकलाइन यहाँ पे ब्रेक होती है, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये नेकलाइन कल के दिन ब्रेक होती है तो आप लोग ऊपर की साइड में बाइंग साइड के लिए जा सकते हैं और आप लोग छोटा सा प्रॉफिट यहाँ पे बुक कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों इसको आप लोग देखोगे तो मार्केट ने देखिए प्रीवियस यहाँ पे सपोर्ट लिया है और यहाँ पे मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया है इस जोन के आसपास में और यहाँ पे फिर से आज के दिन क्लोजिंग दी है। तो कहीं ना कहीं ये जोन हमारे लिए इंपॉर्टेंट बन चुका है। तो सबसे पहला दोस्तों कल के लिए हमारे लिए एक ओपनिंग सेटअप है, वो कल के लिए हमारे लिए बेस्ट सेटअप रहने वाला है जिसको हम लोग कल के ट्रेडिंग सेशन में ट्रेड करने वाले हैं। सिंपल है दोस्तों, मार्केट की ओपनिंग देखिए, आज की जो क्लोजिंग आई है इसके आसपास में फ्लैट ओपन होती है या फिर इसके बीच में कहीं पर भी ओपन होती है। ओपन होने के बाद में ऊपर की साइड में 17,670 के लेवल को ब्रेक करता है, सस्टेन करता है ऊपर की साइड में मार्केट, तो हम लोग बाइंग साइड के लिए जा सकते हैं। हमारा यहाँ पे ऊपर की साइड में रेजिस्टेंस जोन है दोस्तों 17,800 का लेवल, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं 17,800 का लेवल हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन है। तो यहाँ तक आप लोग टारगेट ऊपर की साइड में बुक कर सकते हैं। कल के दिन यदि ये पैटर्न हमारा वर्क करता है, ये ऊपर की साइड में रेजिस्टेंस है और ये नीचे की साइड में सपोर्ट जोन है, यहाँ कहीं नीचे मार्केट ओपन होके इसको ब्रेक करना चाहिए, तभी हम लोग बाइंग साइड के लिए जाएंगे। यदि मार्केट थोड़ा सा गैप अप ओपन होता है तो फिर हम लोग अवॉइड करेंगे। जो भी मार्केट में प्राइस सेक्शन बनेगा उसके हिसाब से हम लोग ट्रेड करेंगे। यदि मार्केट इस जोन के आसपास में गैप अप ओपन होता है सत्रह हज़ार सात सौ पचास, सत्रह हज़ार आठ सौ के आसपास, तो हमारे लिए दोस्तों सत्रह हज़ार आठ सौ एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन है, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। प्रीवियस दिनों में ये जोन हमारे लिए सपोर्ट का काम करता था, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये एक हमारे लिए सपोर्ट का काम करता था। जैसे ही मार्केट ने इस सपोर्ट को यहाँ पे ब्रेक किया सत्रह हज़ार आठ सौ के लेवल को, तो ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हो चुका है। और यदि मार्केट सत्रह हज़ार आठ सौ के आसपास में, जो मैंने आपको बताया इस जोन के आसपास में मार्केट आता है, और यदि यहाँ पे आपको कोई भी नेगेटिव कैंडल देखने को मिलती है, जैसे कि आपको शूटिंग स्टार देखने को मिलती है, या फिर आपको कोई भी स्मॉलर टाइम फ्रेम में आपको एम टाइप का पैटर्न डबल टॉप देखने को मिलता है, या फिर आपको स्मॉलर टाइम फ्रेम में हेड एंड शोल्डर टाइप का पैटर्न देखने को मिलता है सत्रह हज़ार आठ सौ के आसपास में, तो फिर आप लोग उसके ऊपर का स्टॉप लॉस एंटर करके और आप नीचे की साइड में वन रेशियो टू के लिए ट्रेड प्लान कर सकते हैं। या फिर यदि गैप अप ओपन होता है इस जोन के आसपास में, तो फिर आप लोग सेलिंग साइड में आते हैं, तो आज की जो क्लोजिंग है यहाँ तक आप लोग अपना प्रॉफिट है वो ट्राई कर सकते हैं, जो आज की क्लोजिंग आई है। सिंपल है दोस्तों, Nifty फिफ्टी इंडेक्स में जो कल के लिए बेस्ट ओपनिंग सेटअप रहने वाला है, क्योंकि यहाँ कहीं मार्केट ओपन होगा तो ऊपर की साइड में हम लोग बाइंग साइड के लिए जाएंगे, सत्रह हज़ार आठ सौ तक हम लोग यहाँ पे ट्राई करेंगे प्रॉफिट बुक करने की। और नीचे की साइड में आएंगे तो ये नीचे की साइड में जो आज के दिन का लो बनाया है सत्रह हज़ार चार सौ बीस के आसपास, जो मैंने कल के दिन भी आपको बताया था कि सत्रह हज़ार चार सौ बीस हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह काम करेगा, जो आज के दिन यहीं से मार्केट यहाँ पे रिवर्स हुआ है। और 15 मिनट के टाइम फ्रेम में आपको एक अच्छी खासी हैंड हैमर टाइप की आपको कैंडल देखने को मिल रही है, यहीं से मार्केट ने यहाँ पे पुल बैक लिया है। तो सबसे बेस्ट सेटअप यही है दोस्तों Nifty फिफ्टी इंडेक्स में कि मार्केट यहाँ पे ओपन होने के बाद में बाइंग करेंगे ऊपर की साइड में, नीचे की साइड में ब्रेक करता है तो हम लोग सेलिंग करेंगे, और जहाँ कहीं भी होता है नीचे की साइड में यदि ब्रेक करता है तो हम लोग सेलिंग करेंगे। और हमारा टारगेट रहेगा दोस्तों सबसे पहला सत्रह हज़ार तीन सौ तीस का, और उसके बाद में भी फ्लो में नीचे गिरता है तो आप अपने रिस्क एंड रिवार्ड रेशियो के हिसाब से Nifty फिफ्टी इंडेक्स में ट्रेड कर सकते हैं। मार्केट ऑलरेडी दोस्तों एक लंबी लाइन की तरह नीचे की साइड में इस तरीके से आपको गिरता हुआ देखने को मिल रहा है। तो सिंपली आप लोगों को ज़्यादा बड़ा गैप अप या फिर गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलती है तो आप लोग लाइव मार्केट में प्राइस सेक्शन बनता है उसके हिसाब से ट्रेड कीजिएगा, कोई भी ज़बरदस्ती की ट्रेड है वो नहीं कीजिएगा। चलिए देख लेते हैं Bank Nifty इंडेक्स को कि उसमें हमारा ट्रेडिंग प्लान है वो किस तरीके का रहने वाला है। सिंपल है दोस्तों, Bank Nifty में भी आप यहाँ पे देख सकते हैं Bank Nifty की जो आज के दिन क्लोजिंग आई है वो आई है दोस्तों फोर्टी चालीस हज़ार तीन सौ सतासी के आसपास में बयालीस पॉइंट आपको यहाँ पे पॉजिटिव देखने को मिल रही है प्रीवियस सेशन के मुकाबले में। और आपको कंटिन्यू देखिए ऊपर की साइड से एक डाउनफॉल कंटिन्यू आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। Bank Nifty में भी हमारे लिए कल के लिए बेस्ट सेटअप रहेगा दोस्तों, ओपनिंग सेटअप जो हम यहाँ पे देखते हैं, क्योंकि ये एक ट्रेंड लाइन भी आपको देखने को मिल रही है। यहाँ पे मार्केट ने देखिए यहाँ पे डाउनफॉल करने के बाद थोड़ा सा यहाँ पे पुल बैक लिया था, तो ये हमारे लिए एक रेजिस्टेंस का काम करेगा। यहाँ पे रेजिस्टेंस है और यहाँ पे रेजिस्टेंस है, यहाँ पे हम लोग एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे इस तरीके से।
तो हमारे को यहाँ पे देखिए मार्केट की ओपनिंग इस क्लोजिंग के नीचे में ओपन होना चाहिए और उसके बाद में ये ऊपर की साइड में ब्रेक करना चाहिए, तभी हम लोग ऊपर की साइड में बाइंग करेंगे और छोटा सा टारगेट हम लोग यहाँ पे लेके चलेंगे। बाइंग करते हैं तो हम लोग दोस्तों 820 के आसपास में हम लोग यहाँ पे प्रॉफिट को बुक करने की कोशिश करेंगे, जो कि दोस्तों यदि हम लोग यहाँ पे क्लोजिंग के आसपास से हम लोग बाइंग करते हैं तो हमारे को ऑलरेडी यहाँ पे 300 पॉइंट है वो मिल सकते हैं यदि हम लोग बाइंग साइड के लिए जाना चाहते हैं। तो ये एक ट्रेंड लाइन आप लोग इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों ये जो क्लोजिंग है और यहाँ कहीं मार्केट ओपन होता है और नीचे की साइड में ब्रेक करता है, आज का जो लो बनाया है, जो मैंने आपको उनतालीस पाँच सौ का कल के दिन एक सपोर्ट जोन बताया था 39,500 का, इसी जोन से यहाँ पे मार्केट ने रिवर्सल लिया है, जो आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा लेवल हमारा यहाँ पे वर्क कर रहा है। तो यदि ये लो कल के दिन ब्रेक होता है तो फिर से आप लोग डाउन साइड में आ सकते हैं और 39,500 का लेवल जैसे ही ब्रेक करता है तो आपका नेक्स्ट लेवल है दोस्तों 39,200 का लेवल आपको देखने को मिल सकता है। और दोस्तों बाइंग साइड के लिए आपको यहाँ पे डायरेक्ट है चालीस आठ सौ बीस का लेवल, यहाँ तक आप लोग प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया है, प्रीवियस यहाँ पे मार्केट ने सपोर्ट लिया है, तो ये एक इंपॉर्टेंट जोन हमारे लिए रहने वाला है। तो बेस्ट ओपनिंग सेटअप है दोस्तों कल के लिए। Nifty और bank nifty में आप लोग ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो कल के लिए आपका बेस्ट ओपनिंग सेटअप ही रहेगा। और कल के लिए दोस्तों मेरे को लग रहा है कि मार्केट में आपको ज़्यादा बड़ा मोमेंटम है वो शायद नहीं देखने को मिलेगा। आज की जो डेली टाइम फ्रेम में आप लोग कैंडल्स चेक करोगे तो उसमें आपको वोलेटाइल मार्केट ही कल के दिन आपको फिर से देखने को मिल सकता है, हो सकता है। तो दोस्तों आपको एक दो दिन बजट का जो भी सेशन है यानी बजट आने वाला है तो आप लोग दो तीन दिन थोड़ा सा अपनी हाफ क्वांटिटी को ट्रेड कीजिएगा, जो भी आपके पास में क्वांटिटी है। जैसे कि आप लोग 100 क्वांटिटी ट्रेड करते हैं तो उसकी 50% क्वांटिटी फिलहाल आप लोग दो तीन दिन के लिए ट्रेड कीजिएगा। और हो सके तो आपको बजट वाले ट्रेड बजट वाले दिन आपको ट्रेड है वो नहीं करना है, उस दिन आपको अवॉइड करना है, क्योंकि दोस्तों उस दिन मार्केट आपको वोलेटाइल मार्केट देखने को मिल सकता है और उसमें आपको दोनों साइड से स्टॉप लॉस है वो हिट हो सकता है। सिंपल ये है दोस्तों Nifty और bank nifty के एनालिसिस। चलिए देखते हैं पांच intraday stocks जिसमें हम लोग कल के ट्रेडिंग सेशन में ट्रेड कर सकते हैं। दोस्तों पहला हमारा इंट्राडे स्टॉक रहेगा महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड का, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा आपको यहाँ पे पैटर्न टाइप में देखने को मिल रहा है। ऊपर की साइड में मल्टीपल टाइम आपको रेजिस्टेंस जोन देखने को मिल रहा है। कल के दिन यदि इसकी ओपनिंग, ये जो ऊपर की साइड में रेजिस्टेंस जोन आपको देखने को मिल रहा है 1340 के आसपास ये एक रेजिस्टेंस जोन है, इसके नीचे में इसकी ओपनिंग दोस्तों होनी चाहिए। कंडीशन ये है कि इसके नीचे ओपनिंग होनी चाहिए और ओपनिंग होने के बाद में उसको ब्रेक करना चाहिए। तो आप लोग 1340 के आसपास में बाई कर सकते हैं। यदि 5 मिनट की कैंडल ऊपर की साइड में सस्टेन करती है तभी आपको बाई करना है और आप लोग वन रेशियो टू में यहाँ पे ट्रेड प्लान कर सकते हैं महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड में। सेकंड हमारा इंट्राडे स्टॉक रहेगा दोस्तों अडानी पोर्ट, फिर से रहने वाला है। कल के ट्रेडिंग सेशन में भी मैंने आपको बताया था कि अडानी पोर्ट आप लोग यहाँ पे पिक कर सकते हैं और अडानी पोर्ट आप लोग आज के ट्रेडिंग सेशन में देखोगे दोस्तों अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है। मैंने आपको telegram channel में भी पोस्ट किया था, दो तीन बार मैंने आपको पोस्ट किया था और आप लोगों को अच्छा खासा प्रॉफिट अडानी पोर्ट में आज के दिन भी देखने को मिला है। तो कल के दिन यदि दोस्तों अडानी पोर्ट इसके यहाँ पे फ्लैट ओपन होता है, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं आज की जो क्लोजिंग है इसके आसपास में कहीं ओपन होता है और 580 के नीचे में यदि ये सस्टेन होता है, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं 580 यहाँ पे सपोर्ट है, यहाँ पे सपोर्ट लिया है और यहाँ पे सपोर्ट लिया है, तो 580 के नीचे में 5 मिनट की कैंडल सस्टेन करती है, लो ब्रेक करता है उसका, तो फिर आप लोग एंट्री ले सकते हैं। 535 का आप लोग यहाँ पे टारगेट है वो ले सकते हैं। 30 से 40 रुपये आपको कल के दिन फिर से अडानी पोर्ट में देखने को मिल सकते हैं। यदि इसको ब्रेकडाउन करता है तो आप लोग ऊपर की साइड में छोटा सा स्टॉप लॉस एंटर कीजिएगा 10 रुपये का और आप लोग एंट्री यहाँ पे ले सकते हैं। वन रेशियो टू थ्री में आप लोग ट्रेड प्लान अडानी पोर्ट में कर सकते हैं। थर्ड हमारा इंट्राडे स्टॉक रहेगा दोस्तों कोल इंडिया लिमिटेड का, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। कोल इंडिया में भी आपको एक अच्छा खासा हेड एंड शोल्डर टाइप का इस तरीके का पैटर्न देखने को मिल रहा है। कल के दिन यदि ये इस ट्रेंड लाइन को ऊपर की साइड में जो मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस ले रही है इसको ब्रेक करता है कल के दिन, तो आप लोग 226 की प्राइस के आसपास में बाई कर सकते हैं। और आपका जो टारगेट रहेगा दोस्तों, सबसे पहला टारगेट दो सौ सत्ताईस अट्ठाईस का एंड सेकंड टारगेट आप लोग यहाँ पे दो सौ उनतीस तीस का ले सकते हैं। तो आप लोग कोल इंडिया लिमिटेड को भी ट्रैक कर सकते हैं। इसकी भी कंडीशन ये है दोस्तों, ओपनिंग इसकी फ्लैट होनी चाहिए, इस ट्रेंड लाइन के नीचे ओपनिंग होनी चाहिए। यदि ये गैप अप ओपन होता है तो आपको इसको अवॉइड करना है या फिर लाइव मार्केट में जो भी इसमें प्राइस एक्शन बनेगा उसके हिसाब से ट्रेड कीजिएगा। यदि यहाँ पे इसके नीचे ओपन होने के बाद में इसको ब्रेक करेगा तभी हम लोग इसमें बाइंग करने के लिए इंटरेस्टेड है। यदि आप लोग इसमें सेलिंग साइड के लिए जाना चाहते हैं तो आप लोग इसमें 224 के नीचे में यदि ये क्लोजिंग देता है 5 मिनट की कैंडल, उसका लो ब्रेक करता है तो आप लोग 224 के नीचे में सेलिंग साइड के लिए भी जा सकते हैं। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे इस रेंज में मार्केट यहाँ पे देखिए साइड वेज रहा है, तो जिस साइड भी ब्रेकआउट आएगा उस साइड में आपको एक अच्छा खासा फास्ट मोमेंटम देखने को मिल सकता है। लास्ट हमारा इंट्राडे स्टॉक रहेगा दोस्तों ग्रासिम इंडस्ट्री का। सेम आपको इसमें भी एक हेड एंड शोल्डर टाइप का इस तरीके का पैटर्न देखने को मिल रहा है, जिसमें आपको ऊपर की साइड में मल्टीपल टाइम ये एक जो रेजिस्टेंस लाइन है, यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया है, यहाँ पे रेजिस्टेंस है, यहाँ पे रेजिस्टेंस और यहाँ पे रेजिस्टेंस, चार बार रेजिस्टेंस फेस कर चुका है। कल के दिन यदि ये 1600 को ब्रेक करता है ऊपर की साइड में और इसकी ओपनिंग देखिए इस ट्रेंड लाइन के नीचे होनी चाहिए, उसके बाद में 1600 को ब्रेक करता है तो आप लोग बाइंग साइड के लिए जा सकते हैं। उसके बाद में आपका जो टारगेट रहेगा दोस्तों, सबसे पहला टारगेट आपका रहेगा 1610 का एंड उसके बाद में भी आप लोग 1620 का टारगेट भी ले सकते हैं। वन रेशियो टू में भी आप लोग इसमें भी ट्रेडिंग प्लान है वो कर सकते हैं ग्रासिम इंडस्ट्री में। सो ये है दोस्तों Nifty और bank nifty की सिंपल सी एनालिसिस एंड कुछ intraday stocks जिसमें आप लोग कल के ट्रेडिंग सेशन में ट्रेड करके प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। यदि आपको हमारी एनालिसिस पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, बहुत बहुत धन्यवाद।